Hello friends, welcome to my channel English with Chhagan Arora. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए R.K. Narayan के नोवेल वेंडर ऑफ स्वीट के चैप्टर सेवन की समरी लेकर आया हूं। स्टार्ट करते हैं। जगन ने अपनी दुकान पर एक कार्ड टांग दिया जिस पर लिखा था, कोई भी पैकेट मिठाई का पच्चीस पैसे में। इससे जवान, बूढ़े, बच्चे, भिखारी, मजदूर सब लोग उसके यहाँ इकट्ठे हो गए। शाम को पाँच बजे तक मिठाइयाँ सारी ख़त्म हो गई। जब हेड कुक ने इस बात का विरोध किया तो जगन ने कहा कि ना तो मैं क्वांटिटी घटाऊंगा ना मैं क्वालिटी घटाऊंगा। कजन ने समझाने की कोशिश की कि हम लोग हम उसे समझाने की कोशिश की कि हम लोग कंपटीशन के लिए कुछ नया कर रहे हैं। अभी भी दुकान के बाहर कुछ लोग थे जो कि मिठाइयों के पैकेट के लिए शोर मचा रहे थे। स्टाफ ने सोचा कि जगन एक बहुत ही काइया बिजनेसमैन है, उसके पास ऐसा कदम उठाने के लिए कुछ ज़रूरी कारण होगा। जगन ने बैठकर उन लोगों को गीता में से भगवान कृष्ण के उपदेश सुनाए। थोड़ी देर बाद जगन के कुक बोर फील करने लग गए। कोई जर्दे का बहाना लेकर, कोई बीड़ी का बहाना लेकर बाहर आ गया। इसी समय तीन मिलने वाले आ गए। उनमें से एक आनंद भवन का अमीर सेठ था, दूसरा कोर्ट के बाहर चलाने वाला कैंटीन का मालिक था और तीसरा एक व्यक्ति था जिसकी एक बड़ी सारी सफ़ेद दाढ़ी थी जो कि एक अजनबी था। जगन ने सोचा शायद वो किसी का भाई है। जब तीनों जने बैठ गए तो सेठ ने बोला कि जगन, तुमने ये जो मिठाइयों के दाम में बहुत ज़्यादा कमी कर दी है, ये क्यों की है? तो जगन ने उन्हें बताया कि मैंने मिठाइयों के दाम इसलिए कम किए ताकि बहुत सारे लोग मिठाई का मज़ा ले सकें। उसने गीता के उपदेश के बारे में बताया और उन्हें सोडा भी पिलाने को कहा। पर विजिटर बोले, आने वाले बोले कि हम लोग यहाँ पर बिजनेस की बात करने आए हैं और हमारा पहला उद्देश्य है बिजनेस फर्स्ट। जगन ने उन्हें कहा, हाँ, हमें कभी-कभी ऐसे मिलते रहना चाहिए और अपनी समस्याओं को डिस्कस करना चाहिए। सेठ ने बोला कि हम सबको साथ मिलकर जीना है और अगर हम लोगों को अपनी बातें नहीं बताएंगे तो हम लोग रेस में पीछे रह जाएंगे। उन्होंने ये भी कहा कि अपना बिजनेस कर कर हम लोग समाज की एक बहुत बड़ी सेवा कर रहे हैं। फिर उन लोगों ने अपनी बहुत सारी समस्याएं बताई, जैसे sale tax inspector, income tax के लोग, हेल्थ इंस्पेक्टर, फूड कंट्रोल और दूसरी बात उनको बनाने के लिए सामान नहीं मिलता है और फ्राइंग, हम जिस हम वो कौन सा सामान यूज करते हैं, सरकार हमसे ये भी जानना चाहती है कि बताओ आप किस तरह के मटेरियल में फ्राई कर रहे हो और आर्टिफिशियल तो कुछ यूज नहीं कर रहे हो। वो कहता है कि पहले तो प्योर घी प्योर घी होता था, कैंटीन का बंदा, कैंटीन मैन बोला कि साइंटिस्ट ने भी ये प्रूफ कर दिया है कि शुद्ध देसी घी और मक्खन खाने से हार्ट की डिजीज होती है और इनके जो सब्स्टिट्यूट हैं उनमें विटामिन ज़्यादा होते हैं। सोडा पीने के बाद वो लोग चले गए और उन्होंने ये उम्मीद की कि अब जगन हमारा साथ देगा। जाने से पहले कैंटीन वाले ने बोला कि ये जगन की एक टेम्परेरी पॉलिसी है और सेठ ने बोला कि हमारा मिलजुल कर एक ही लक्ष्य होना चाहिए कि हम बिजनेस को बनाए रखें। जब वो लोग चले गए तो जो दाढ़ी वाला आदमी था वो वापस आया और वो उसने अपने आप को जगन को परिचय दिया। उसका नाम था चिन्ना दोरई, जो कि हेयर डाई बनाता था, बाल काले करने के लिए जो डाई आती ना, मेहंदी, वो बनाता था और उससे सफ़ेद से सफ़ेद बाल बिल्कुल काले लगते थे। उसने बोला कि ये जो आप आनंद भवन के सेठ को देख रहे हैं उनके बाल काले मेरे ही हाथ का काम है। और वो कह, उसने बताया कि मेरे मालिक हैं पेरिया दुरई, मेरे गुरुजी हैं। चिन्ना मतलब होता है छोटा, पेरिया मतलब होता है बड़ा। और वो कहता है कि पेरिया दुरई ने बहुत सारी शिवजी, विष्णु की, द्वारपाल की, उन सब की उसने मूर्तियां बनाई हैं। उसने सारे साउथ के मंदिरों पर उसने उनके दरवाजे बनाए हैं। जगन उसकी बातें सुनकर बड़ा खुश हुआ क्योंकि ये ये कोई ऐसा अलग ही व्यक्ति था जो जगन से जगन से जो भी मिलता था वो हमेशा घी तेल की बातें करता था, सब मिठाइयाँ तलने की बात करता था। ये बंदा कुछ अलग बातें कर रहा था और भगवान का जिक्र कर कर जगन को बड़ा दुख हुआ कि मैं तो कई महीनों से किसी मंदिर में नहीं गया हूँ। वो कहता है कि मैं तो हमेशा अपनी शॉप पर सामान को फ्राई करने में और पैसे गिनने में मैं ही व्यस्त रहता हूँ। फिर उसने दाढ़ी वाले को बताया कि मैं भी बहुत सारे मंदिरों में जा चुका हूँ और मैं 108 दे, सभी 108 देवताओं को जानता हूँ, सभी कावेरी नदी के आसपास जितने भी संतों के मठ हैं मैं सबको जानता हूँ। मैं शंबाद्री जी ने जितने भी भगवान की भगवान के सम्मान में गीत लिखे हैं मैं सबको जानता हूँ। और उसने कुछ गीत गाकर भी सुनाए। चिन्ना दोरई जगन की याददाश्त और गाने से बड़ा खुश हुआ। उसने भी पूरे खुलकर कुछ गीत गाए। चिन्ना दोरई ने कहा कि मैं तुम्हें उस जगह लेकर जा सकता हूँ जहाँ मेरे गुरुजी रहते थे और काम करते थे, जब जगन के पास टाइम हो। और फिर उसने जगन से पूछा कि क्या तुम कभी नदी के पास गए हो, नदी के पार गए हो? जगन को याद आया कि कैसे गांधी जी ने नदी की रेत पर हजारों लोगों की भीड़ को भाषण दिया था और वो वहाँ अपने दोस्तों के साथ था जो अब सब बूढ़े और भूल चुके हैं।
काफ़ी समय से वो सिर्फ घर से दुकान और दुकान से घर जाता था और उसके दिमाग में सिर्फ माली, कजन और ये फ्लाइंग वाला काम ही चलता था। जगन ने कहा, चिन्ना दुरई को कहा कि हम कल चलेंगे। उसने पूछा कि क्या तुम भी अपने गुरुजी की तरह मूर्तियां बना सकते हो? दुरई बोला कि मैं तो एक हेयर ड्रायर हूँ, मैं तो सिर्फ एक बाल काले करने वाला हूँ और अगर तुम्हें चाहिए तो तुम्हारे भी बाल काले कर सकता हूँ। तब जगन को याद आया कि मैं तो इस काम में खुद एक्सपर्ट हूँ और फिर उसने बोला कि डाइट जो है वो आदमी के बालों के साथ बहुत कुछ करती है। तो दुरई ने, चिन्ना दुरई ने हंसकर कहा कि शायद यही कारण है कि भालू के बाल कभी भी सफ़ेद नहीं होते हैं। सो आई होप फ्रेंड्स ये मेरा छोटा सा प्रयास आपको एग्जाम में हेल्पफुल होगा। आपने अपना कीमती समय दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।